EKGK Kids.
अंगूठी चोर। बहुत समय पहले की बात है जब विजयनगर साम्राज्य के राजा कृष्णदेव राय एक बहुत महंगी हीरे जड़ित अंगूठी पहने थे, जिसकी कीमत आज के समय में बहुत ज़्यादा होगी। वह उनकी सबसे प्रिय आभूषण में से एक थी। वह उसे अपने दरबारियों, मंत्रियों और सभी मिलने जुलने वालों को दिखाते थे और उस अंगूठी की प्रशंसा करते थे। एक दिन राजा कुछ उदास बैठे थे तो सभी दरबारी सोचने लगे कि आज ऐसा क्या हुआ कि राजा उदास बैठे हैं। तभी उन दरबारियों में से राजा के प्रिय दरबारी tenali rama ने उन्हें पूछा कि राजा जी, आप इतने आज उदास क्यों हैं? ऐसा क्या हुआ कि आप इतने उदास हैं? तब राजा ने बताया कि उनकी वह प्रिय अंगूठी खो गई है। मुझे लगता है कि किसी ने मेरी प्रिय अंगूठी चुरा ली है और मुझे मेरे इन अंगरक्षकों पर शक है। तब tenali rama ने कहा कि वह उनकी अंगूठी ढूंढ के लाएगा। तब tenali rama ने उन सब अंगरक्षकों को बुलवाया और उनसे पूछा कि आप में से राजा की मूल्यवान अंगूठी किसने ली है? तब सभी अंगरक्षकों ने मना कर दिया और कहा कि हमने नहीं ली। तब tenali rama ने कहा कि मैं पता कर लूँगा कि किसने अंगूठी ली है। तब tenali rama ने कहा कि सभी अंगरक्षक मेरे साथ चलिए और मैं सुबह तक बता दूंगा कि किसने अंगूठी ली है। तब वह उन सबको एक हनुमान जी के मंदिर लेकर गए और खुद पहले अंदर जाकर पुजारी जी से कुछ बात करके बाहर आए और बोला कि अब आप एक एक करके अंदर जाएं, हनुमान जी के आगे नतमस्तक होकर प्रणाम करके आएं और सुबह हनुमान जी खुद बता देंगे कि चोर कौन है। तो एक एक करके सब दरबारी अंदर जाने लगे और नतमस्तक होकर प्रणाम कर कर बाहर आने लगे। जब तक सारे अंगरक्षक अंदर जाकर बाहर आने लगे, तब तक सारे दरबारी और गांव वाले मंदिर के सामने इकट्ठे हो गए। तब tenali rama ने कहा कि जो चोर है उसका पता मुझे लग गया है। तब सभी ने पूछा कि आपको चोर का पता कैसे लगा? तब तेनालीराम ने बताया कि जब मैंने इन सबको बोला कि आप अंदर जाएं और नतमस्तक होकर प्रणाम करके बाहर आएं, तब जो व्यक्ति अथवा जो दरबारी चोर है वो मंदिर के अंदर जाकर नतमस्तक होकर प्रणाम किया ही नहीं और सीधे ही बाहर आ गया और पुजारी जी ने उसे देख लिया। तब तक अंगरक्षक वहां से भागने लगा तो वहां खड़े गांव वाले ने उसे पकड़ लिया और उसे कारागार में डाल दिया।